नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट में। मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. दोस्तों, जिस तरीके से आज हम लोगों ने मार्केट को देखा, मार्केट थोड़ी सी नीचे खुली थी एंड उसके बाद कंटिन्यूसली वो नीचे जाती रही। उसके बाद हम लोगों ने मार्केट पे एक रिकवरी देखी थी, जिस टाइम हम लोगों ने आपको Telegram चैनल पे अलर्ट दिया था। अलर्ट देने के बाद मार्केट ऊपर गई, डेफिनेटली पॉजिटिव में आई। पॉजिटिव में आने के बाद दोबारा हम लोगों ने सेलिंग प्रेशर देखा, जहां पर हम लोगों ने सप्लाई जोन क्रिएट करा था एंड उसके बाद दोबारा हम लोगों ने मार्केट पे एक सेल ऑफ आते हुए देखा। कल मार्केट की अगर हम बात करें तो कल मार्केट पे भी यही लग रहा है कि कल दोबारा एक सेलिंग आ सकता है और आखिरी में एक रिकवरी आ सकती है। कल थर्सडे की एक्सपायरी है, किस तरीके से बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेड लेना है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। सेल साइड बाय साइड कब आ सकता है वो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर बताई जाएंगी। प्लस फाइव स्टॉक्स के बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। सो आज की मार्केट अच्छी रही एंड uh, मैं आप लोगों को कुछ फैक्टर्स के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ, जिस फैक्टर्स के बेसिस पे मुझे लग रहा है कि मार्केट पे एक रिवर्सल आने के चांसेस हैं। अभी नहीं, पंद्रह दिन बाद, एक महीने बाद, बट वो फैक्टर्स आपके सामने होने चाहिए, आपकी वॉच लिस्ट में आपकी आंखों के सामने होने चाहिए कि आप उन्हें continuously day to day basis पे देख पाए एंड कभी भी वो सिनेरियो जनरेट होता है आप लोग उस पर ट्रेड ले पाए। सो आइए चलते हैं चार्ट्स की तरफ एंड देखते हैं कि कौन से स्टॉक्स बढ़िया लग रहे हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सेटअप है एंड हम लोग मिलते हैं आखिरी में। एक बात और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा गाइस, हम लोगों ने अपने यूट्यूब पे एक वीडियो अपलोड करी है, that is the Groww app. Groww app के ऊपर हम लोगों ने वीडियो अपलोड करी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे अकाउंट ओपन आप करवा सकते हैं एंड वेरियस बेनिफिट्स। आप लोग जाके देखिएगा वीडियो, वीडियो डिस्क्रिप्शन के लिंक में है, मिल जाएगी आपको। आई बटन है, आई बटन पे भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप डेफिनेटली जाके देखिएगा एंड हमसे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जिस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं that is शोभा। तो शोभा पे मैं बाय करने की अपॉर्चुनिटी फाइंड कर रहा हूं। जिस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप इस जोन को फॉलो करते हैं, देखिएगा first time support, second time support, third time support and eventually it break down. जब ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद what we seen, that support, that support become resistance, यानी कि that demand, जहां से डिमांड आ रही थी इस लेवल से बिकम सप्लाई जोन, ठीक है, जहां पर डिमांड आ रही थी जब वो ब्रेक करा, अब इसी लेवल से सप्लाई आ रही है and we seen a huge fall from that particular level. उसके बाद बहुत हल्के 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 करते करते ये रिकवर करा है। रिकवर करने के बाद eventually it gave a breakout, इस लेवल से ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा, दोबारा ऊपर गया एंड तीसरी बार रीटेस्ट करा, सॉरी दूसरी बार रीटेस्ट करा। इस लेवल से हम लोग एक अच्छा बाय इनिशिएट कर सकते हैं। अगर मैं बात करता हूँ स्टॉक के प्राइस की, तो राइट now ये जो क्लोज हुआ है that is five, four fifty seven पे, एंड अगर ये फोर सिक्सटी के ऊपर निकलता है तो I think ये फोर एटी तक भी जा सकता है विद इन टू डेज। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली ऐड करके रखिएगा एंड I think ये अच्छे प्रॉफिट्स दे पाएगा। Our second stock is Zensar.
टेक्नोलॉजी। जेनसेट टेक्नोलॉजी पे हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं आपको, या आप यहां देख सकते हैं कि एक बुलिश मूवमेंट, ठीक है, एक बुलिश मूवमेंट, उसके बाद एक रेंज बाउंड हो गया and eventually it gave a very good breakout from this particular level. अभी इसने 239 पे ट्रेड कर रहा है, अगर ये 240 के ऊपर जाता है तो आई थिंक कि ये 244 तक आराम से जा सकता है, जो कि इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस है। लेट मी शो यू, आप ये वाली ब्लैक कलर की लाइन देख रहे होंगे, इस ब्लैक कलर की लाइन पे आप देख रहे हैं कि multiple bar we've seen a resistance, ठीक है। यस, यहाँ पर एक डबल बॉटम सिनेरियो क्रिएट हुआ है। अगर ये इस लेवल को टेस्ट करके ऊपर क्लोजिंग देता है, अच्छी कैंडल के साथ क्लोजिंग देता है, तो नेक्स्ट टारगेट शुड बी 260, जो कि 20 रुपीस ऊपर है अपने फर्स्ट टारगेट से। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम लोग वॉच करके चलेंगे एंड Telegram पे मैं आप लोगों को लेवल्स प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां पर जाके चेक कर सकते हैं। Instagram पे भी मैं दो स्टॉक्स और एक्स्ट्रा प्रोवाइड कराता हूं, तो वहां पर भी आप जाके चेक कर सकते हैं। और third stock is E I D Parry. या ई आई डी पेरी पे भी अगर आपको मैं दिखाता हूं, see all every stock is based on supply and demand zone और बेसिकली ट्रेंड लाइंस। देखिएगा, supply, supply, third time supply and eventually it gave a breakout. जब ब्रेकआउट दिया, what we seen, first time retest, retest करके जब बाउंस करा, दैट सप्लाई बिकम्स डिमांड, ठीक है। सप्लाई का मतलब क्या हो गया, यहां पर पहले सेलिंग प्रेशर आता था, डिमांड का मतलब क्या हो गया कि बाइंग प्रेशर आता है। यहां पर बाइंग प्रेशर आया, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी, उसके बाद एक अप मूव कंटिन्यूसली फॉल करते रहा। आज मार्केट वीक थी बट तब भी स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ जाके इसने अपनी क्लोजिंग दी है। सो आई थिंक यहाँ से ये पर्टिकुलर स्टॉक रिकवर कर सकता है। इस स्टॉक को डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करेगा। राइट now जो करंट मार्केट प्राइस है दैट इज 325.80। अगर ये 327 के ऊपर निकलता है तो आई थिंक कि ये 331, 333 तक भी जा सकता है। Intraday की बात हो रही है एंड आप यहाँ पर प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं, ठीक है। Our next stock is R I L. R I L के अगर आप देखेंगे तो देखिएगा एक कंसिस्टेंट जोन बना हुआ है, इस रेंज के ऊपर जाना ही नहीं चाह रहा। First time resistance, second time resistance, third, fourth, fifth and जैसे ही इस लेवल पे आया, हमें तो यही होना चाहिए था कि इस लेवल को, जोन को टेस्ट करेगा, बट एक्चुअल में ऐसा हमें देखने को नहीं मिला। उसके बाद हम लोगों ने देखा एक स्ट्रॉन्ग बाइंग मोमेंटम हमें देखने को मिला, ऑलमोस्ट 18%, 8% तक का इसने रिटर्न दिया एंड उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ क्लोज करा। देखिएगा अभी भी सेलिंग प्रेशर जनरेट नहीं हुआ है। Let me go to 15 minutes time frame. आप यहां देखेंगे सी A very bullish movement we seen in the last couple of hours, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अभी भी स्टॉक बुलिश है, अगर ब्रेकआउट आता है तो डेफिनेटली अच्छे रिटर्न दे सकता है। 420 के ऊपर आप बाय कर सकते हैं, अबव 420 के ऊपर you can go for a buy. I think the target should be around 427 और 430, दस रुपए तक के टारगेट्स हमें लगता है कि हमें मिल सकते हैं। Our last stock is that is Bank of Baroda. या this is our stock. Let me open a daily time frame. Yes, सबसे पहली चीज आप यहां पर देख सकते हैं कि it's continuously making its higher highs and higher lows, up move and a low, again up move and previous low, ठीक है। उसके बाद अगेन अप मूव, फिर नीचे आया प्रीवियस लो पे एंड दोबारा ऊपर जा रहा है। अब आप देखेंगे कि जब भी अपने ये प्रीवियस हाई को ब्रेक करता है एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती है दो दिन। यहाँ पर भी ब्रेक करा, एक कैंडल अच्छी बनी और यहाँ पर भी हमने एक अच्छी मोमेंटम देखी थी। अब कल ये शायद ब्रेक कर सकता है, तो इस पर्टिकुलर स्टॉक में अपनी वॉच लिस्ट में रखना। अगर ये ब्रेक करता है, देखिए बैंक निफ्टी शायद वीक हो सकता है, बट अगर पॉजिटिव में आता है और अगर ये ऊपर जाने के बारे में स्टार्ट करता है तो डेफिनेटली यहाँ पर आप बाइंग करके चल सकते हैं। एंड I think कि 84.5 के ऊपर एक अच्छा बाय ये बन सकता है, इस प्राइस के ऊपर एक अच्छा बाय बन सकता है एंड शायद ये नया हाई भी क्रॉस कर दे। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा। And let's go to Bank Nifty and Nifty. First Nifty पे चलते हैं। निफ्टी पे let's open 15 minutes time frame and yes, ठीक है, थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। सेम मैंने uh, इसकी आज एनालिसिस कर रहा था and I have seen a trend line from this particular level, ठीक है। मैंने इस लेवल से एक ट्रेंड लाइन देखी है, या आप देख सकते हैं। Let me open 1 hour time frame, या अब आप देखिएगा कि एक bullish head and shoulder pattern का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था, ठीक है। एक bullish head and shoulder pattern का breakout and a retest and it again started to move, ठीक है। यहां से ब्रेकआउट दिया, ऊपर गया, फर्स्ट टाइम रीटेस्ट करा एंड इसने अपने नया हाई को ब्रेक करा, ठीक है। अब कंटिन्यूसली निफ्टी जो है वो इस लेवल पे ट्रेड कर रहा है एंड आपको ये छोटा सा गैप दिख रहा होगा, ये गैप को भी फिल करा है इसने, करने आ सकता है। इसके लिए मैं चलता हूँ 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे, तो आप लोगों को और क्लियरली समझ में आ जाएगा। सी यहां पर इसने को एक गैप फिल करना है, that is this particular level जो कि वो ऑलरेडी कर चुका है एंड इसी लेवल पे बार बार सस्टेन कर रहा है। सो, अगर कल निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आती है और एक कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है, तो I think कि यहाँ से फॉल आते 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 इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर सकता है। और अगर इस ट्रेंड लाइन से एक रिलायबल पैटर्न, एक हाईली रिलायबल पैटर्न अगर हमें मिलता है तो yes we can go for a buy in Nifty. मतलब आप पॉइंट समझ गए होंगे कि शुरुआत में मुझे लगता है कि एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है, एंड उसके बाद एक बाइंग आ सकती है। सो मार्केट में बिट कॉशियस, आप लोग ध्यान से ट्रेड करेगा। कल की मार्केट थोड़ी सी वॉलेटाइल हो सकती है। सो फर्स्ट टाइम मैं सेलिंग की तरफ जाऊंगा अगर ये लेवल ब्रेक करता है, एंड उसके बाद मैं बाइंग की तरफ जाऊंगा। चलिए let's move to Bank Nifty. Bank Nifty पे अगर आप देखेंगे सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन हमें देखने को मिल रही है। एक बढ़िया सी रेंज का इसने ब्रेकआउट दिया था, मल्टीपल uh, कंसोलिडेशन के बाद एक ब्रेकआउट दिया, अब अभी तक इस पर रीटेस्ट नहीं आया है, ठीक है। सो यस, अगर बैंक निफ्टी भी इस लेवल से गिरता है, देखिए मल्टीपल बार टेस्ट कर चुका है इसी लेवल को, आपको यहाँ पर क्लियरली विजिबल होगा, first time support, second time support, third time support, fourth time support and उसके बाद फिर से नीचे आ रहा है। अब आप देख पा रहे होंगे ब्लैक कलर की लाइन आपको शो कर रही है। ब्लैक कलर की लाइन पे आप एक चीज देख रहे होंगे, मल्टीपल विक फर्स्ट मतलब ऑलमोस्ट एट टू नाइन कैंडल्स का हाई वो है ये कैंडल। सो अगर इस प्राइस के ऊपर क्लोजिंग देता है तो definitely there is a buy, but अगर वो कंटिन्यूसली नीचे आता है और इस कैंडल के नीचे क्लोज हो जाता है, इस जोन के नीचे क्लोज हो जाता है, then our target should be this, ठीक है। सो अगर ये 36,750 के नीचे क्लोज करता है तो our target should be 36,520, ठीक है। ऑलमोस्ट आपको 200 पॉइंट्स प्लस पॉइंट्स मिल जाएंगे, तो यहाँ पर आपके लिए अच्छी चीज़ है। बट अगर वो गैप अप खुलता है और अगर वो इस लेवल के ऊपर निकल जाता है, that is 37,500, सॉरी 37,050 के लेवल पे अगर ये निकल जाता है, so there is a buy. इस लेवल के ऊपर अगर ये निकल जाता है तो हम यहाँ पर बाय कर सकते हैं and our target should be this and this. Clear हो गया? तो आपको शॉर्ट के लिए भी बता दिया, आपको बाय के लिए भी बता दिया। अब आपके ऊपर है आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है। आपको दोनों अपॉर्चुनिटीज भी मिल सकती है कल के मार्केट के अंदर, तो बिट कॉशियस है तो थोड़ा सा ध्यान से ट्रेड करेगा। एंड डेफिनेटली हम लोगों ने ज़्यादातर बाय के ही स्टॉक्स दिए हैं, बट आप लोगों को जैसा पता है कि मैं एक स्विंग ट्रेडर हूँ तो मैं बाय की तरफ ही ज़्यादातर फोकस करता हूँ, चाहे मार्केट वीक हो चाहे बुलिश हो। So let's go and check कौन से स्टॉक्स बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। हम वीडियो के आखिरी में मिलते हैं।
सो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी एंड वीडियो में आप लोगों ने कुछ सीखा भी होगा, डेफिनेटली लर्निंग सीख रहे होंगे आप लोग। Telegram चैनल पर मैं आप फॉलो कर सकते हैं, मैं वहां पर लाइव मार्केट पे डेली ट्रेड सेटअप्स को अपलोड करता हूं। प्लस गाइस मैंने आप लोगों को यहाँ पर फाइव स्टॉक्स बाय के लिए दिया, बट मैंने आप लोगों को बताया कि मार्केट पर शुरुआत पे एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है एंड उसके बाद एक रिकवरी आ सकती है। सो कॉशियसली ट्रेड करिएगा, जब लेवल्स का ब्रेकआउट हो कंफर्मेशन का वेट करिएगा एंड उसके बाद ही trading अपॉर्चुनिटीज पे एंटर करिएगा। तो फैक्टर्स की वीडियो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ बनाना and within a two days to three days के अंदर अंदर मैं अपलोड कर दूंगा। एंड फॉरेक्स सीरीज के ऊपर भी मैंने स्टार्ट कर दिए वीडियोस एंड थोड़ी बहुत एडिटिंग बची है, वो भी तीन चार दिन के अंदर अंदर मैं अपलोड कर दूंगा। सो गाइज मिलते हैं अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।